हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि what is the major difference between IPC and CIPC अगर हम भारती दंड सहिता और दंड प्रक्रिया सहिता की बात करतें तो इन तौनों में major difference क्या है अब हम पहले हम बात करतें भारती दंड सहिता की भारती दंड सहिता उसमें आप अगर देखेंगे उसमें टोटल टेज़ चैप्टर्स हैं टेज़ भागों में विभाजित है पांसो ग्याराइ धाराय है जब हम CRPC की बात करते हैं तो उसमें 37 सध्याय हैं और 484, 484 sections है ओके इसके साथ आपने जब ही आपने कोई law पढ़ा होगा तो उसमें कहा जाता है यह substantive law है यह procedural law है अब बहुत easy तरीके से अगर मैं आपको समझाओं कि IPC में क्या होता है कि IPC में basically यह एक मौलिक विदी है substantive विदी है जो provide करती है punishment for the wrongdoers कि जो भी वक्ति अपराद करता है offense करता है उसके लिए उसे punishment देने का काम है वो IPC का है अगर murder किया है this is the punishment चोरी ही है this is the punishment ठीक है अगर attempt किया offense commit करने का this is the punishment तो यहाँ परिभाशाएं दी गई है कुछ अपरादों की और अपरादों की परिभाशाओं के साथ साथ उनके लिए punishment provide किया गया है तो basically generally कहा जाता है IPC is substantive law ओके दूसरी बात जब हम CRPC की बात करते हैं कि अगर किसी व्यक्ति ने अपराद किया है उसे दंड उसे कैसे दिया जाएगा उस प्रक्रिया की बात तो CRPC हमें कहां फॉलो करनी है जब उस मामले में किसी व्यक्ति को दज कि पुलिस कब गिरफ़तार करेगी ठीक है बेलेबल ओफेंस कौन कौन से नॉन बेलेबल कौन से कहां पर बेल स्विकार होगी कहां पर उस्विकार नह जाता है जिसको पूरा करने के बाद आप अपराधी को पनिश कर सकते हैं तो इस प्रकार से IPC एक मौलिक्विदी है एक सबस्टेंटिव लौ है जिसमें अपराधों के लिए अपराधों की परिभाशाओं के साथ साथ पनिश्मेंट प्रोवाइड किया गया है ओके और तो जनरल पीनल कोड फॉर इंडिया विच प्रिस्क्राइब्स पनिश्मेंट ओके तो अगर अगर में परपस देखा जाए IPC का वो क्या है एक सामानी दंड सहिता का निर्मान करना जो जो भी अपराधी है उनके उपर एप्लिकेबर हो दूसरी बात जब हम CRPC की बात करते है त CRPC का तो कंसॉलिडेटी क्रिमिनल लॉग इंडिया ठीक है इंडिक कोड कैसे फॉलो करेंगी किस मामले को फॉलो करेंगी किस कोड के पास कितनी पावर है कितना पनिश्मेंट गया जाता है कौंसा मैंटर कहां जाएगा पुलिस की क्या प्रतिया होगी ठीक है और अपराध आपने बता दिया ऑप्राइब्रेण समुल्ठह करण है इंडिक है प्रतियु क्या गया जाया जाएंगा इसे प्रेशनी कीज जाती है वह सारी बाते बाते के द्वारा थीजाएंगा थी धाने क्रिमिनल मैंटर हो सब्सक्राण कि बाते जाएंगा तो ऐसा कोई law अगर Megail की बात करेंगे इस चाहर के शिल कोई अधिकारों के बात कर है कि पताता है टीके यहॉर डिूटी क्या अगे तो यहॉर राइच recently has Liftti बैसे भिल अधिकारों की बात कर रहा है ठीक है लेकिन अगर आपको कॉंस्ट्रेक्ट में किसीने ब्रीच ऑफ कॉंट्रेक्ट की या तो you are having right to get compensation फंब टेकन अनाधर पार्टी लेकिन कैसे CPC में जाना होगा ठीक है तो जो हमारी procedural है जो प्रक्रिया है जो court के द्वारा follow की जाएगी ठीक है ना जो court के द्वारा follow की जाने वाली है वो आपको प्रक्रिया में बताया जाता है और जो अपराद और अपरादों की punishment की बात करें दंडों की बात करें वो IPC में बताया गया है Thank you so much